जम्मू कश्मीर में Congress की भारत जोड़ो यात्रा के दौरान दिग्विजय सिंह के बयान को Congress ने उनका निजी बयान बताया। दिग्विजय सिंह ने कहा था कि सरकार ने न तो संसद में सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत दिखाए और न ही पुलवामा हमले पर रिपोर्ट रखी। दिग्विजय ने कहा था कि सरकार कश्मीर फाइल्स जैसी फिल्में बनवाने के लिए कश्मीर समस्या को बनाए रखना चाहती है। दिग्विजय सिंह के बयान देते वक्त ही jairam ramesh ने उनके सामने से माइक हटाया। बीजेपी ने कहा कि गैर जिम्मेदाराना बयान देना Congress का चरित्र बन गया है। देश सुरक्षा बलों के खिलाफ बोलने वालों को देश बर्दाश्त नहीं करेगा। आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ छब्बीसवीं जयंती मनाई गई। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंडमान के इक्कीस द्वीपों का नाम भारत के परमवीर चक्र विजेता शहीदों के नाम पर रखा। PM Modi ने कहा कि नेताजी को भुलाने की कोशिश की गई थी। इस मौके पर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ प्रमुख Mohan Bhagwat ने पश्चिम बंगाल में कहा कि सुभाष चंद्र बोस के अधूरे काम अब संघ पूरा कर रहा है। ममता बनर्जी ने आरोप लगाया कि सुभाष चंद्र बोस ने ही योजना आयोग बनाया था। मौजूदा केंद्र सरकार ने उस योजना आयोग को ही खत्म कर दिया। बागेश्वर धाम के महंत धीरेन्द्र शास्त्री के मंच पर सुल्ताना नाम की महिला का धर्म बदलकर शुभी नाम रखा गया। उस महिला ने मंच से ही जय श्री राम के नारे भी लगाए। धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि वो भारत को हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। इस बीच बीजेपी नेता कपिल मिश्रा ने कहा कि लव जिहाद के खिलाफ आवाज उठाने के कारण धीरेन्द्र शास्त्री पर निशाना साधा जा रहा है। धीरेन्द्र शास्त्री के चमत्कार को चुनौती देने वाले अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के श्याम मानव को धमकियों के बाद पुलिस सुरक्षा बढ़ा दी गई। रामचरितमानस को दलित, पिछड़ा और महिला विरोधी बताने वाले समाजवादी पार्टी नेता स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ प्रदर्शन शुरू हुआ। यूपी के थानों में स्वामी प्रसाद के खिलाफ शिकायतें भी दी गई। स्वामी प्रसाद मौर्य ने रामचरितमानस में दलित विरोधी अंशों को हटाने या पूरी तरह प्रतिबंध लगाने की मांग की थी। बीजेपी ने सवाल उठाया है कि स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान पर अखिलेश यादव चुप क्यों हैं। स्वामी प्रसाद मौर्य से पहले बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर यादव भी रामचरितमानस को नफरत बढ़ाने वाला ग्रंथ कह चुके हैं। भारतीय कुश्ती संघ में महिला खिलाड़ियों के यौन शोषण के मामले में सरकार ने पांच सदस्यों वाली कमेटी की घोषणा की। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि विश्व चैंपियन बॉक्सर मैरी कॉम की अध्यक्षता में बनी पांच सदस्यों वाली कमेटी एक महीने के अंदर जांच रिपोर्ट पेश करेगी। इससे पहले हरियाणा की महिला पहलवानों समेत कई रेसलर्स ने भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर यौन शोषण के आरोप लगाए थे।
उत्तराखंड के चमोली जिले में बद्रीनाथ नेशनल हाईवे पर एक से दो मीटर चौड़ी दरारें आ गई। उत्तराखंड के पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने बताया कि जमीन धसाव और भूस्खलन के बाद हालात पर सरकार की नजर है। जोशीमठ में जमीन धंसने से प्रभावित हुए लोगों के लिए चमोली के ढाक गांव में शेल्टर बनाया जा रहा है। आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव ने बताया कि छह जनवरी को पाँच सौ चालीस लीटर प्रति मिनट पानी निकल रहा था, जो अब घटकर एक सौ अस्सी लीटर प्रति मिनट रह गया। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने एक बार फिर अपना पद छोड़ने की इच्छा जताई है। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मुंबई दौरे के दौरान ही कहा था कि वो अब राजनीतिक जिम्मेदारियों से मुक्ति चाहते हैं। भगत सिंह कोश्यारी के कुछ बयानों को लेकर पिछले दिनों महाराष्ट्र में विवाद हुआ था, जिसमें उन्होंने ज्योतिबाई फूले और सावित्रीबाई फूले पर बयान दिया था। छत्रपति शिवाजी महाराज पर उनके बयान को लेकर भी विवाद पैदा हो गया। कोश्यारी तीन साल से महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं। आज शिवसेना के संस्थापक बाला साहेब ठाकरे की संतानवीं जयंती है। इस मौके पर PM Modi ने लिखा कि बाला साहेब ठाकरे को उनकी जयंती पर याद कर रहा हूं। मैं हमेशा उनके साथ अपनी यादों को संजोकर रखूंगा। समृद्ध ज्ञान और हाजिर जवाबी के मामले में वो धनी थे। उन्होंने अपना जीवन लोक कल्याण के लिए समर्पित कर दिया। बाला साहेब ठाकरे का जन्म तेईस जनवरी उन्नीस सौ छब्बीस को हुआ था। उन्होंने उन्नीस सौ छियासठ में शिवसेना की स्थापना की थी। बाला साहेब की मृत्यु के बाद उनके पुत्र उद्धव ठाकरे पार्टी की कमान संभाल रहे हैं। बिहार में छपरा के बाद सिवान में भी जहरीली शराब पीने से चार लोगों की मौत हो गई, जबकि सात लोग अस्पताल में भर्ती कराए गए हैं। हादसे के बाद प्रशासन की ओर से कैंप लगाकर लोगों को इलाज के लिए बुलाया जा रहा है, लेकिन नीतीश कुमार ने हादसे की जानकारी से इनकार किया। जहरीली शराब से हुई मौतों के बाद पुलिस आसपास के जिले में भी छापेमारी कर रही है। दस आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया है। छपरा समेत कई गांवों में पिछले दिनों जहरीली शराब पीने से अठहत्तर लोगों की जान चली गई थी। बहादुरगढ़ में बदमाश ने युवक की गोली मारकर हत्या कर दी। हत्या करने के बाद आरोपी मृतक के शव को उसी की गाड़ी में उसके दोस्त के साथ अगवा कर ले जा रहे थे। तभी स्पीड ब्रेकर पर गाड़ी की स्पीड कम होने का फायदा उठाकर मृतक का दोस्त गाड़ी से कूदकर भाग गया, जिसके बाद आरोपी कुछ दूरी पर जाकर गाड़ी को छोड़कर फरार हो गए। पुलिस ने बताया कि मृतक खाना खाकर घर से गाड़ी में सी एन जी भरवाने के लिए निकला था। उसी वक्त पीछे से कुछ युवक आए और उन्होंने आते ही सूरज को गोली मार दी। फिलहाल पुलिस ने मृतक के दोस्त के बयान पर मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है।
हुगली में एक शैतान पिता की हैवानियत की दर्दनाक कहानी सामने आई। आरोपी पिता ने अपनी सत्रह साल की बेटी के साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। पीड़िता नाबालिका ने बताया कि चार साल पहले उसकी मां पिता को छोड़कर चली गई थी। तेरह साल की उम्र से वो अपने पिता के साथ रहने लगी। मां के चले जाने के बाद उस पर जैसे दुखों का पहाड़ टूट गया हो। पिता का मानसिक, शारीरिक और यौन उत्पीड़न के अत्याचारों का कहर टूट पड़ा। आरोपी शराब के नशे में धुत होकर कभी उसे घर के टॉयलेट में बंद कर देता तो कभी घर में नजरबंद, ताकि उसकी हरकतों की खबर आस पड़ोस के लोगों को न मिले। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं पीड़िता को उसकी मौसी के घर भेज दिया। जालौन में छात्र छात्राओं ने लंबी मानव श्रृंखला बनाकर यातायात जागरूकता और सड़क सुरक्षा के प्रति एक जिम्मेदार नागरिक के तहत नियमों का अनुपालन करने का संदेश दिया। मुख्यालय उरई के टाउन हॉल से लेकर इंदिरा स्टेडियम तक लगभग चार किलोमीटर तक विभिन्न विद्यालयों के करीब तीन हजार छात्र छात्राओं ने मानव श्रृंखला बनाकर सड़क सुरक्षा का संदेश दिया। मानव श्रृंखला के लिए कुल पच्चीस विद्यालयों के बच्चों को शामिल किया गया। श्रृंखला को शामिल होने के लिए डी एम और एस पी को चार पहिया गाड़ी इस्तेमाल करना पड़ा। अंत में बच्चों को डी एम द्वारा टाउन हॉल पर सड़क सुरक्षा की शपथ दिलाई गई। प्रदेश सरकार के आदेश से ऐसा आयोजन सभी जनपदों में एक साथ किया जा रहा है, जिससे प्रदेश सरकार के Guinness book of world record में शामिल कराने का सपना पूरा हो सके। करनाल में किसानों को आलू का हाई क्वालिटी का बीज उपलब्ध हो और खुद बीज बनाकर न केवल आमदनी बढ़ा सकते हैं, बल्कि प्रदेश के अन्य किसानों को भी हाई क्वालिटी का बीज उपलब्ध करवाने में मददगार बन सकते हैं। इस काम को करने के लिए आलू प्रौद्योगिकी केंद्र शामगढ़ के वैज्ञानिक गंभीरता से काम कर रहे हैं। वैज्ञानिक न केवल केंद्र पर हाई क्वालिटी का बीज तैयार कर रहे हैं, बल्कि किसानों को सिखा रहे हैं कि वो कैसे खुद बीज का उत्पादन करके आमदनी को बढ़ा सकते हैं। आलू केंद्र के वैज्ञानिकों की माने तो प्रदेश में आलू के हाई क्वालिटी के बीज की भारी कमी रहती है। इसे पूरा करने के लिए शिमला से हाई क्वालिटी का कल्चर ट्यूब लेकर आते हैं, जिसे सात से आठ महीने तक मल्टीप्लाई करके करीब बीस हजार माइक्रो प्लांट बनाए जाते हैं। उसके बाद उनकी हार्डनिंग की जाती है, जिसके लिए केंद्र में करीब तीन हार्डनिंग यूनिट है। उसके बाद उसे नेट हाउस और एरोपोनिक में लगाया जाता है। नेट हाउस या एरोपोनिक में लगाने के बाद हाई क्वालिटी का मिनी ट्यूबर मिल जाते हैं, जिसे किसानों को उचित रेट पर दिया जाता है। साथ ही खुद भी अगले सीजन के लिए फार्म पर लगाया जाता है।